ग्वालियर राज्य मंत्री OPS Bhadauria का उपचुनाव को लेकर बड़ा बयान सामने आया। उन्होंने कहा है कि मध्य प्रदेश में होने वाला उपचुनाव एक तरफा बीजेपी के पक्ष में है, क्योंकि जनता विकास को ही चुनेगी। कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि कांग्रेस ने पंद्रह महीने के कार्यकाल में भी इन क्षेत्रों की सुध नहीं ली है। बंसल न्यूज से विशेष बातचीत में मंत्री OPS Bhadauria ने सभी सीटों पर होने वाले उपचुनाव में बीजेपी की जीत का दावा किया है। आइए सुनते हैं उन्हें।
मध्य प्रदेश में उपचुनाव की जंग तेज हो चुकी है। बीजेपी अपनी पूरी ताकत इन सीटों को जीतने के लिए लगा रही है। हमारे साथ इस मसले पर बात करने के लिए राज्य मंत्री OPS Bhadauria मौजूद हैं। मंत्री जी, बेहद रोचक ये मुकाबला माना जा रहा है। कुछ सीटों पर कांटे की टक्कर बताई जा रही है, कैसे देखते हैं?
कोई रोचक मुकाबला नहीं है, चुनाव एक तरफा है। मैं भी उन चुनाव क्षेत्रों में उपचुनाव जहां होना है वहां गया हूं। जनता पूरी तरह से मन बना चुकी है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करने के लिए और विकास के लिए अपनी प्रतिबद्धता जाहिर करने के लिए। इनमें से जो चुनाव क्षेत्र जहां लंबे समय तक कांग्रेस के प्रत्याशी चुनाव जीतते रहे, चाहे वो आलोट हो चाहे पृथ्वीपुर हो, लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि विकास के मामले में वे क्षेत्र पूरी तरह से पिछड़े हुए हैं। किसानों को आज भी बुनियादी सुविधाओं का अभाव है, रोडों की हालत खस्ता है और वहाँ के जो आम जनमानस है उस, उसने भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में, सरकार के पक्ष में मतदान करने का निर्णय ले लिया है। वो मन बना चुकी है और इसका परिणाम नतीजे जब आएंगे आपको दिखाई देगा।
बिल्कुल, तो ये दावा है कि जनता ने मन बना लिया है और जनता ये चाहती है इस बार विकास को वोट दिया जाए और इसीलिए जनता इस बार बीजेपी के साथ रहेगी। जिन सीटों पर कांग्रेस का प्रभाव रहा है उन सीटों को भी बीजेपी जीत लेगी। कैमरामैन कनवासी के साथ प्रहलाद सेन, बंसल न्यूज, ग्वालियर।